हेलो, मैं हूँ रेखा यादव और आप देख रहे हैं Boldsky. इसबगोल, जी हाँ, आपको इसका नाम थोड़ा अजीब ज़रूर लगेगा, लेकिन ये भारत में करीब-करीब हर घर में पाया जाता है। खुद को तंदुरुस्त रखने के लिए आप इसे कई तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं और पेट की बीमारियों के लिए तो ये काफ़ी कारगर माना गया है। आखिर ये इसबगोल है क्या? इसबगोल को अंग्रेजी में सिलियम हस्क कहते हैं। इसबगोल दरअसल प्लांटागो ओवाटा नामक एक पौधे का बीज होता है। इसकी पत्तियां हूबहू एलोवेरा की तरह होती हैं। पौधे में गेहूं की तरह बड़े-बड़े फूल होते हैं जिसमें इसबगोल के बीज पाए जाते हैं। इसबगोल का आयुर्वेद में काफी महत्वपूर्ण स्थान है। ये अपने लैक्सेटिव, कूलिंग और डाययूरेटिक गुणों के कारण जाना जाता है। आखिर कैसे काम करता है इसबगोल? इसबगोल में कुदरती तौर पर एक चिपचिपा पदार्थ पाया जाता है। इसे पानी में या दूध में डुबाने से ये फूल जाता है और एक जेल की तरह हो जाता है। ये जेल स्वादहीन और गंधहीन होता है। अपने लैक्सेटिव गुण के कारण ये आंतों की सफाई करता है और पाचन तंत्र को मजबूत बनाता है। ये किसी भी अन्य पोषक तत्वों को सोखता नहीं है क्योंकि इस पर किसी भी डाइजेस्टिव एंजाइम का कोई असर नहीं होता। इसके अलावा ये आंत में मौजूद बैक्टीरिया और दूसरे नुकसानदेह टॉक्सिन को भी सोख लेता है। साथ ही ये आंत की परत पर चिकनाहट भी लाता है, यानी कि ये हमारे पेट को बिना किसी नुकसान के फायदा पहुंचाता है। चलिए अब ये जानते हैं कि इसका सेवन कितनी मात्रा में करना चाहिए। अगर हम एडल्ट की बात करें यानी कि वयस्क की, तो उसे सात से दस ग्राम या फिर चार से छह चम्मच के बराबर इसबगोल दिन में एक से तीन बार पानी या फिर किसी भी जूस या दूध के साथ मिलाकर लेना चाहिए। सेवन से पहले इसे पूरी रात पानी में अच्छे से फुला लें। अगर आपको कब्जियत की शिकायत है तो इसका सेवन बेहद फायदेमंद है। इसबगोल में नेचुरल लैक्सेटिव तत्व पाए जाते हैं और ये फाइबर से भरपूर होता है। इसमें पाया जाने वाला जेलेटिन नेचुरल बॉल मूवमेंट में मदद करता है। अगर आपको कब्ज की शिकायत है तो आप इसे पानी में पाँच से छह घंटे फुला लें, फिर रात को सोने से पहले आप इसे गुनगुने दूध के साथ ले लें। इससे आपको कब्जियत से राहत मिलेगी। इसबगोल में पाए जाने वाला नेचुरल तत्व कब्जियत के साथ साथ डायरिया से भी राहत पहुंचाता है। अगर आपको डायरिया की समस्या है तो आप इसे दही के साथ मिला कर लें। इसके लिए चार चम्मच इसबगोल को आठ चम्मच ताज़ी दही में मिला लें और भोजन के बाद खाएं। अच्छे परिणाम के लिए आप इसे दिन में दो बार खाएं। साथ ही ये आपको गैस और एसिडिटी की समस्या से भी राहत दिलाता है। ये पेट में एक सुरक्षा कवच तैयार करता है जो डाइजेस्टिव एसिड के अत्यधिक बहाव को कम करता है। साथ ही ये पेट में मौजूद एसिड के प्रभाव को निष्क्रिय भी करता है। इसके लिए आप इसबगोल को दो चम्मच ठंडे पानी में मिलाकर पिएं। इसबगोल में नेचुरल हाइग्रोस्कोपिक होती है। कोलन में जाने के बाद ये ए एम ए नामक नुकसानदायक टॉक्सिन को सोख लेता है।
इसके जरिए आप कई तरह के हेल्थ प्रॉब्लम से निजात पाते हैं। अगर आपको कोलोन की समस्या है तो आप महीने में तीन से चार दिन सोने से पहले इसे गुनगुने पानी के साथ लें। साथ ही ये वजन घटाने में भी काफी मददगार है। इसकी मदद से आप खाने की इच्छा को कंट्रोल कर सकते हैं। चूँकि ये कोलोन को साफ रखता है, ऐसे में ये भोजन के पाचन में भी मददगार साबित होता है। इसबगोल को पानी में मिलाकर मिक्सचर तैयार कर लें, फिर इसमें नींबू का रस मिला लें। सुबह खाली पेट इसका सेवन करें। ये आपके वेट लॉस में मददगार है। इसबगोल में फाइबर भरपूर मात्रा में होता है। साथ ही ये नेचुरल हाइग्रोस्कोपिक होता है, इसलिए ये कोलेस्ट्रॉल को अब्जॉर्ब करता है। ये पेट और आंत पर टॉक्सिन और तेलीय पदार्थ के अत्यधिक जमाव को रोकता है। अगर आपको दिल की बीमारी है तो आप दिन में दो बार इसबगोल का सेवन खाना खाने के बाद करें। चूँकि इसमें फाइबर होता है तो ये पाचन में मददगार है। ये पेट में मौजूद टॉक्सिन को साफ कर आंतों के मूवमेंट को बढ़ाता है। पाचन शक्ति बढ़ाने के लिए आप इसबगोल को बटर मिल्क यानी कि छाछ के साथ भोजन लेने के बाद करें। ये डायबिटीज को भी कंट्रोल करता है। इसबगोल में प्राकृतिक रूप से जेलाटिन पदार्थ पाया जाता है जो शरीर में ग्लूकोज के सोखने की क्षमता को धीमा करता है, यानी कि ग्लूकोज के सेवन को कम करने के साथ ही ये डायबिटीज को भी कंट्रोल करता है। अगर आप डायबिटीज पेशेंट है तो आप इसे पानी के साथ भोजन के तुरंत बाद लें। अगर आपको बवासीर की बीमारी है तो आप रात को सोने से पहले पानी के साथ इसबगोल का सेवन करें। ऐसा तब तक करें जब तक कि आपकी बीमारी सुधर न जाए। आइए अब ये जान लेते हैं कि क्या इसबगोल से कोई साइड इफेक्ट भी है। इसबगोल से कोई गंभीर एलर्जिक रिएक्शन शायद ही कभी होता हो। साइड इफेक्ट के मामले में ये काफी सुरक्षित माना जाता है। हाँ, इतना जरूर है कि इसका अत्यधिक सेवन कभी ना करें। साथ ही हमेशा इसका सेवन पानी में भिगोकर ही करें। वैसे तो इससे एलर्जिक रिएक्शन नहीं होता, पर यदि ऐसा हो तो तुरंत डॉक्टर से सलाह लें। अगर आपको कभी अपेंडिक्स या पेट में ब्लॉकेज की समस्या रही थी तो डॉक्टर से परामर्श के बिना इसका सेवन कभी भी ना करें। साथ ही गर्भावस्था के दौरान इसका सेवन सुरक्षित माना गया है, लेकिन फिर भी आप बिना किसी डॉक्टर की सलाह के इसका सेवन ना करें। तो ये थे इसबगोल के फायदे और उससे जुड़ी कुछ खास जानकारियाँ। उम्मीद है आपको पसंद आए होंगे। ऐसे ही जानकारी के लिए देखते रहिए Boldsky और हमें लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए।